नमस्कार, मेरा नाम है अशोक और स्वागत है आपका Mechanical Nexus में। आज हम डिस्कस करेंगे flash welding क्या होती है। तो चलिए शुरू करते हैं एकदम बेसिक से। सबसे पहले हम बात करते हैं कि flash welding किस टाइप की वेल्डिंग होती है। तो दोस्तों, यह एक resistance welding होती है। ठीक है, resistance welding उन वेल्डिंगों को कहा जाता है जिसमें हम रेसिस्टेंस का यूज करके हीट डेवलप करते हैं और उस हीट, हीट की हेल्प से हम वेल्डिंग करते हैं। देखिए, resistance welding में आती है एक butt welding, butt welding और butt welding को दो पार्ट्स में क्लासीफाई किया गया है। एक है हमारा flash welding जो आज हम इस Lecture में कवर करेंगे, और दूसरी होती है अपसेट वेल्डिंग जो हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। तो flash welding एक butt welding का क्लासिफिकेशन है और resistance welding का एक टाइप है। अब यहाँ पे बात आई है resistance welding की, तो resistance welding उन वेल्डिंगों को कहा, कहा जाता है जिसमें हम किसी भी फिलर मटेरियल का यूज़ नहीं करते, किसी भी प्रकार के कोई फ्लक्स का यूज़ नहीं करते। केवल इसके प्रिंसिपल को आप जानिए कि कैसे काम करता है। इसका जो वर्किंग प्रिंसिपल होता है वो एक छोटे से फॉर्मूले के थ्रू भी समझा जा सकता है। जो क्या होता है, हमारी टोटल हीट जो हमें हीट डेवलप करनी है वो हमेशा इक्वल होती है करंट के स्क्वायर के, रेसिस्टेंस के और उनके बीच में लगने वाले टाइम के, यानी heat is directly proportional to current और टाइम। ये था इसके छोटा सा इंट्रोडक्शन flash welding का। अब हम बात करते हैं कि ये काम कैसे करती है। तो देखिए, यहाँ मेरा एक स्कीमेटिक diagram है flash welding का, साथ में नीचे आपको एक इसका diagram भी दिख रहा होगा कि flash welding machine किस तरह की होती है। यहाँ पे हम एक ट्रांसफार्मर का यूज करते हैं जो कि हमारा एक एसी सप्लाई से कनेक्ट होता है। एसी सप्लाई जब इस ट्रांसफार्मर से होती हुई जाती है तो यहाँ पे ये दो हमारे क्लैंप से कनेक्ट होते हैं। पहला जो क्लैंप होता है वो होता है स्टेशनरी क्लैंप, और जो दूसरा क्लैंप होता है उसे कहते हैं मूवेबल क्लैंप। इसमें जो डिफरेंस है वो केवल इतना है कि जो स्टेशनरी क्लैंप होता है ये पोजीशन यानी फिक्स पोजीशन में रहता है और वर्क पीस को हमेशा क्लैंप करके रखता है। जो मूवेबल क्लैंप होता है वो अपने एक्सिस के अबाउट, केवल एक्सिस यानी इसका एक्सिस ये है तो इसके अबाउट क्या करता है, वो मूव कर सकता है, यानी रेसिप्रोकेट डायरेक्शन में ये आराम से मूव कर सकता है। तो जब यहाँ पे करंट का फ्लो होता है तो दोस्तों स्टार्टिंग में क्या होता है, ये जो दोनों वर्क पीस होते हैं ना, ये एक दूसरे से अलग होते हैं कुछ इस तरह से। ठीक है, ये हमारा वर्क पीस है जो फिक्स, फिक्स क्लैंप के साथ जुड़ा हुआ है और ये हमारा मूवेबल क्लैंप के साथ जुड़ा हुआ है।
अब धीरे धीरे ना मूवेबल क्लैंप को पास लाया जाता है और हमारा करंट कंटिन्यूसली सप्लाई हो रहा है। तो होता क्या है, जैसे जैसे क्लोज आते हैं तो इनके बीच में होता क्या है, गैसों का आयोनाइजेशन होता है। क्यों? देखिए जब फिक्स क्लैंप और मूवेबल क्लैंप के बीच में क्या है, यहाँ पे हमारी एयर है, एयर क्या है, एक गैस है, ठीक है। कंटिन्यूसली इलेक्ट्रिसिटी जब फ्लो होती है तो इलेक्ट्रिसिटी के जो आयंस होते हैं वो जंप करते हैं इधर की तरफ, और इसके बीच की जितनी भी एयर होती है या गैस होती है उसको आयोनाइज कर देते हैं। आयोनाइज मतलब हीट डेवलप कर देते हैं। जब ये हीट डेवलप कर देते हैं तो इसके दोनों एंड्स यानी ये दोनों सिरे क्या हो जाते हैं, बहुत गर्म हो जाते हैं और हीट पूरे के पूरे इधर वर्क पीस की तरफ बढ़ती है, यानी इधर की तरफ में बढ़ती है। अब जैसे जैसे हम इसे क्लोज लाते हैं तो क्या हो रहा है, हीट डेवलप हो रही है। यानी एक तो इस गैप के कारण, ये जो गैप है ये क्रिएट करता है रेजिस्टेंस, ठीक है, और ये रेजिस्टेंस क्रिएट करता है हीट को। इसलिए दोस्तों मैंने स्टार्टिंग में बताया था ये रेजिस्टेंट टाइप की वेल्डिंग है। अब क्या होता है, अभी जैसे ही हमारे हीट हो गए और पूरी तरह से गर्म हो गए, तब हम मूवेबल इलेक्ट्रोड की हेल्प से बहुत हाई प्रेशर अप्लाई करते हैं इस फिक्स क्लैंप स्टेशनरी वर्कपीस की तरफ, ठीक है। और ये हमारा जो फोर्स होता है वो एक्सियल फोर्स अप्लाई होता है इस डायरेक्शन से, बहुत हाई फोर्स अप्लाई होता है। तो जैसे ही हाई फोर्स अप्लाई होता है, ये दोनों वर्कपीस के एंड जो कि प्लास्टिक स्टेज में है वो मिलते हैं, प्रेशर के कारण एक दूसरे के अंदर चले जाते हैं। और जब यहाँ पे जैसे ही कांटेक्ट में आके एक दूसरे के अंदर इन करते हैं, यानी अंदर की तरफ जाते हैं, तो मेटल्स में क्या होता है, मेटल्स बाहर की तरफ भागता है। ये आप देख रहे हैं, ये जो मेटल्स दिखाया मैंने, ये बाहर की तरफ भागता है। साथ साथ में कुछ चिंगारियां भी निकलती हैं। जो चिंगारियां होते हैं वो हमारे मेटल्स की ही एक तरह से चिंगारियां होती हैं, उसको कहा जाता है फ्लैशिंग। और उसी फ्लैशिंग के कारण इस वेल्डिंग का नाम पड़ा FLASH WELDING। यानी जब यहाँ पे फ्लैशिंग प्रोसेस होता है तब हमारा यहाँ पे वेल्ड डेवलप होता है। फिर वेल्ड कैसा होता है, एकदम नीट क्लीन और एकदम हमारा स्ट्रॉन्ग जॉइंट क्रिएट होता है कुछ इस तरह से। अब जैसे ही ये पूरी तरह से हमारा जुड़ जाता है तब हम यहाँ से पावर का कट ऑफ कर देते हैं और इसको थोड़ी देर होल्ड करके रखते हैं ताकि ये थोड़ा सा सॉलिडिफाई हो जाए। आफ्टर सॉलिडिफिकेशन हमारा जो जॉइंट मिलता है उसको कहते हैं हम वेल्डिंग। किस प्रोसेस से मिलता है? ये हमारा FLASH WELDING से मिलता है, जो कि एक बहुत स्ट्रॉन्ग जॉइंट है। इसका यूज हम जनरली जो चैनल सेक्शन होते हैं, बीम के जो चैनल सेक्शन होते हैं, या आप मान लीजिए मेरी कुछ यहाँ पे पाइप मान लीजिए या सिलेंड्रिकल कोई ऑब्जेक्ट मान लीजिए, इनको वेल्ड करने में Flash welding use की जाती है। डिसएडवांटेज जो है इसका यही है कि यहाँ पे जो पूरी की पूरी मशीन होती है वो बहुत एक बड़ी होती है, उसके साथ आपको बहुत ज़्यादा पावर का कंजप्शन होता है, तो वो बहुत ज़्यादा कॉस्टली पड़ जाती है। यही एक इसकी डिसएडवांटेज है। अदरवाइज मास प्रोडक्शन इससे किया जा सकता है, क्योंकि तुरंत ही ये क्या करेगी, दोनों को इस फ्लैशिंग करेगी और जॉइंट कर देगी, मास प्रोडक्शन में हेल्प कर सकती है। तो ये था दोस्तों flash welding के बारे में। Thank you for watching.